नमस्कार किसान भाइयों और बहनों, आज हम यहाँ पर सोयाबीन की जो शुरुआती 30 से 40 दिन की अवस्था होती है उसकी हम किस तरह से केयर कर सकते हैं उसके बारे में हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। और आज मैं Manish Choubey, market development agronomist, Bhopal commercial area से हूँ। और आज हमारे साथ में मिस्टर मनीष श्रीवास्तव जो कैंपेन एक्टिवेशन मैनेजर हैं भोपाल कॉमर्शियल एरिया के, वो हैं हमारे साथ में। और साथ में हमारे साथ हैं डॉक्टर जी जे के कनौजिया जी जो कि प्रमुख हैं यहाँ पर कृषि विज्ञान केंद्र सीहोर में। और हम यहाँ पर चर्चा की शुरुआत करते हैं। तो हम मैं मनीष श्रीवास्तव जी से ये जानना चाहता हूँ कि जो सोयाबीन की जो मुख्य फसल होती है शुरुआती 30 से 40 दिन की अवस्था में, उसमें मुख्यतः क्या-क्या समस्याएं आती हैं और उनकी तीव्रता क्या-क्या होती है।
तो नमस्कार जी। जैसा आ, कि आपने बताया कि शुरुआत की जो 30 से 40 दिन की अवस्था होती है उसमें मुख्य रूप से हमारे किसानों को दो समस्याओं का सामना करना पड़ता है। पहली समस्या होती है खरपतवारों की और दूसरी समस्या जो है वो कीड़ों की होती है। अगर हम कीड़ों की बात करें तो मुख्य रूप से हमारी सोयाबीन की फसल को girdle beetle, blue beetle, semi looper और स्टेम फ्लाई के साथ साथ रस चूसक कीड़ों का प्रकोप होता है, जो हमारी फसल को काफ़ी अधिक नुकसान पहुंचाती हैं और अगर हम इनका प्रभावी नियंत्रण ना करें तो हमारी उपज पर काफ़ी विपरीत प्रभाव पड़ता है।
तो जैसा कि मनीष श्रीवास्तव जी ने आपको आप, हमको बताया कि मुख्य रूप से जो है कीट की और खरपतवार की समस्या आती हैं, तो हमारे जो सोयाबीन के जो विशेषज्ञ हैं डॉक्टर जे के कनौजिया जी, हम उनसे ये जानना चाहेंगे कि यदि हम इन कीटों को यदि नियंत्रित ना करें तो यह किस तरह से खतरनाक साबित हो सकते हैं हमारे किसान भाइयों की फसल के लिए।
मनीष चौबे जी और मनीष श्रीवास्तव जी और हमारे सभी सम्मानित किसान भाइयों, वास्तव में बड़ा ही महत्वपूर्ण बिंदु आप लोगों ने रखा है कि पिछले कुछ वर्षों से ये देखने में आया है कि सोयाबीन की फसल में कई प्रकार के हानिकारक कीट, जिनका कि उल्लेख आपने किया, इन कीटों से हमारे किसानों की जो सोयाबीन की फसल है उसको भारी क्षति होती है। और ये क्षति का स्तर अमूमन 20-25 प्रतिशत से लेकर कई बार जब मौसम की परिस्थितियां और भी अनुकूल बन जाती हैं कीड़ों के लिए तो ये क्षति 50 फीसदी से भी कहीं अधिक निकल जाता है। और विगत वर्ष का एक उदाहरण हम सबके सामने है, हमारे किसान भाइयों के सामने है कि बहुत ही अच्छी फसलें थी हमारी और अचानक कुछ ऐसी बीमारियां और कुछ ऐसे कीड़े फसल में लगे कि हमारे किसानों को बहुत बड़ी क्षति, लगभग सत्तर फीसदी पचहत्तर फीसदी तक का नुकसान किसानों को उठाना पड़ा। ये बात सिर्फ पिछले वर्ष की ही नहीं है, विगत चार पाँच वर्षों से कीट प्रकोप सोयाबीन की फसल में बहुत ही तेज़ी से बढ़ा है। सिर्फ एक ही कीट नहीं, पहले अमूमन जैसा आपने कहा कि blue beetle, semi looper, girdle beetle, मात्र यही कुछ कीड़े हुआ करते थे, लेकिन वर्तमान में तना मक्खी कीट बहुत ही घातक होता जा रहा हमारी सोयाबीन की फसल के लिए। और इसके साथ ही साथ जो सफ़ेद मक्खी है, व्हाइट फ्लाई जिसको कि हम बोलते हैं, जो रस चूसक कीट है, ये हमारे पौधों को कुकड़ा कर देता है, बौना कर देता है, फसल अफलन की जैसी स्थिति में चला जाता है। जो सेमी लूपर कीट है, अगर इसका प्रकोप फसल में पुष्पन अवस्था में होता है तो अफलन की स्थिति को निर्मित करता है। गर्डल बीटल जो कीट है, जिसे रिंग कटर हमारे किसान भाई बोलते हैं, इससे ये डालियों को काट देता है, पत्तियों को काट के नुकसान पहुंचा देता है, पौधे की वानस्पतिक वृद्धि को प्रभावित करता है। तना मक्खी कीट का जो प्रकोप है वो तने के अंदर होता है। इसकी जो लार्वी है वो तने के अंदर ही अंदर पौधे को खाती रहती है और धीरे धीरे पहले पौधा पीला पड़ता है, पौधे में फूल कम लगते हैं, फलियां कम आती हैं और पकने से पहले ही ये कीट हमारी फसल को पका देता है। तो इस प्रकार से देखें तो भारी क्षति सोयाबीन की फसल में वर्तमान समय में देखने को आती है और किसानों को काफ़ी आर्थिक नुकसान मनीष जी उठाना पड़ता है।
धन्यवाद कनौजिया जी। तो आपने बहुत अच्छी तरह से बताया कि किस तरह से जो शुरुआती 30 से 40 दिन की सोयाबीन की फसल की अवस्था होती है और किस तरह से उसमें नुकसान पहुंचता है और आगे जाकर यह कम उत्पादन के लिए जो है ये दायित्व का अपना ये इसका दायित्व होता है। तो हम चाहेंगे कि किस तरह से किसान भाई इसको जो है कंट्रोल कर सकते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा आप प्रकाश डालिए।
हाँ, देखिए मनीष जी, कई एक रासायनिक कीट और जैविक कीट भी बाज़ार में उपलब्ध है, लेकिन विगत वर्षों में कुछ चीज़ें ऐसी भी हुई हमारे किसानों के साथ। एक बहुत ही अच्छा उत्पाद हमारे किसानों के पास होता था जिसको कि हमारे किसान भाई टाइजोफास के नाम से जानते हैं। टाइजोफास दवाई किसान हमारे 30-35 दिन की अवस्था पर, जो कि वैज्ञानिकों के द्वारा अनुशंसित भी था, उसका जब छिड़काव वो करते थे तो गर्डल बीटल, तना मक्खी जैसे कीटों पर आसानी से वो नियंत्रण पा लेते पा लेते थे, हालांकि जहाँ तक सेमी लूपर कीट पर भी। चूँकि इस कीटनाशक दवाई को सरकार के द्वारा प्रतिबंधित कर दिया गया है, इसका विक्रय प्रतिबंधित है, तो अब इन कीटों के नियंत्रण के लिए कुछ मतलब जो उत्पाद, जो नए उत्पाद बाजार में है, बेशक किसान अन्य रसायनों का उपयोग तो करते हैं, लेकिन पिछले जब से इसको प्रतिबंधित किया गया है उस समय से हम लोगों ने, हमारे कृषि विज्ञान केंद्र के हमारे साथियों ने और मैंने स्वयं ने ये देखा है कि एक जो उत्पाद है बीटा साइलोथ्रिन प्लस इमिडाक्लोप्रिड, ये एक कंबाइंड ऐसा रसायन है, एक ऐसा मॉलिक्यूल है जो ना केवल गर्डल बीटल, तना मक्खी, सेमी लूपर, बल्कि जो सफ़ेद मक्खी कीट है, जो जिसे कि हम रस चूसक कीट की श्रेणी में रखते हैं, जो कि सोयाबीन फसल के लिए बहुत ही घातक होता है, ये जो उत्पाद है, ये जो रसायन है बीटा साइलोथ्रिन 8.49% प्लस इमिडाक्लोप्रिड 19.8%, ये बहुत ही इन कीड़ों के लिए प्रभावी है। और ख़ास तौर से अगर इसका एक छिड़काव हमारे किसान भाई, जो कि अनुशंसित मात्रा इसकी 140 मिलीलीटर प्रति एकड़ है, 150 से 200 लीटर पानी में घोल बनाकर फसल की 35 से 40 दिन की फसल की अवस्था पर यदि इसका एक छिड़काव करते हैं तो इन कीटों से जो बहुत ही हानिकारक कीट हैं सोयाबीन की फसल के, उस पर आसानी से वो नियंत्रण पा लेते हैं।
धन्यवाद कनौजिया सर। और अब हम जानना चाहेंगे मनीष श्रीवास्तव जी से, जैसा कि वो जानते हैं सोलोमन के बारे में और उसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और किसान भाई किस तरह से सोलोमन का उपयोग कर उस फ़ायदों को उठा सकते हैं। तो मनीष श्रीवास्तव जी, आपसे मैं गुजारिश करूंगा कि आप सोलोमन के बारे में प्रकाश डालिए।
तो जैसा कि आप लोगों ने बताया कि जो शुरुआत की अवस्था जो 30 से 40 दिन की होती है, उस टाइम पर हमारे कीड़ों के नियंत्रण के लिए सोलोमन एक काफ़ी प्रभावी और असरदार कीटनाशक है। और इसके पांच फ़ायदे जो हैं वो किसान एक साथ इस उत्पाद से ले सकता है। एक जो हमारी शुरुआत की अवस्था के लिए एक उपयुक्त कीटनाशक है सोलोमन। दूसरा, सोलोमन जो है वो कांटेक्ट मतलब स्पर्श और अंतर प्रभावी कीटनाशक है, तो ये दोनों प्रकार के कीड़ों को नियंत्रित करता है, काटने चबाने वाले और रस चूसक कीड़ों पर अच्छा नियंत्रण हमको मिल जाता है। तीसरा जो है वो हमारा जो मेन समस्या जो गर्डल बीटल की है या ब्लू बीटल की है, सेमी लूपर की है, रस चूसक कीड़ों में जैसे डॉक्टर साहब ने अभी वाइट फ्लाई की बात की, सफ़ेद मक्खी की बात करी, उस पर काफ़ी प्रभावी नियंत्रण हमको मिल जाता है। चौथा जो है ये हमारी फसल के लिए सुरक्षित है और हमारी फसल पर कोई भी दुष्परिणाम इसका देखने को नहीं मिलता है। और पांचवा, हमारे फसल हमारे किसानों के लिए काफ़ी किफ़ायती है और कम लागत में किसान जो है वो हमारी फसल को इन शुरुआती अवस्था के जो कीड़े हैं उनसे उनका समाधान कर सकते हैं। तो मैं हम सभी किसान भाइयों को मैं सलाह देता हूं कि वो सोलोमन का 140 एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव करके अपनी फसल की जो शुरुआत की 30 से 40 दिन की अवस्था में जो कीड़े लगते हैं उन कीड़ों का प्रभावी नियंत्रण कर सकते हैं। और विगत वर्षों में हमारे क्षेत्र के कई किसानों ने इस उत्पाद का इस्तेमाल किया है, सोलोमन का इस्तेमाल किया हुआ है और काफ़ी अच्छे परिणाम इसके उन्होंने पाए हुए हैं। तो बहुत बहुत धन्यवाद मनीष जी, आपको इस संगोष्ठी को आयोजित करने के लिए। और मैं अपने किसान भाइयों की जो आने वाली जो खरीफ की फसल है, मैं कामना करता हूँ कि उनकी फसल स्वस्थ हो और अधिक उत्पादन उनको मिले, ये मेरी कामना है। Thank you.
आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद और स्पेशल thanks doctor Kanoria ji.